Hello friends, welcome again in our Learn and Earn WordPress for Beginner series. Last video में हमने सीखा कि WordPress क्या है, what is the WordPress, and ये हमारा Part 2 है। इसमें हम देखेंगे what is the domain name. Mostly जब हम WordPress website लाइव बनाते हैं तो हमें एक domain name का रिक्वायरमेंट रहता है, या कोई भी हम वेबसाइट बनाते हैं तो हमें एक domain name का ज़रूरत रहती है। सो domain name होता क्या है, इसको कैसे चूज़ करते हैं, इसके एडवांटेज क्या होने चाहिए, किस तरह से चूज़ करना चाहिए, इसके डिसएडवांटेज क्या है, इसका कॉस्टिंग क्या है, इन पॉइंट पर हम बात करेंगे। Domain name is an address, name of identify for business. जो domain name है वो आपका एक एड्रेस है, एक नाम है जिसके थ्रू आपके बिजनेस को आइडेंटिफाई होता है, या आपके ऑर्गेनाइजेशन को, या फिर कोई इंडिविजुअल होता है उसका एक domain name होता है। They are unique name which are use to identify. ये यूनिक होते हैं, अगर एक बार आपने वो domain ले लिया तो कोई दूसरा नहीं ले सकता, अगर किसी और ने वो domain ले लिया तो आप उसको नहीं यूज कर सकते। So basic concept domain name का आपको समझ में आया होगा। So domain name has many extension, few are common which is used in India. So domain name में काफ़ी एक्सटेंशन होते हैं। अगर कोई domain name आ, किसी दूसरे पर्सन ने लिया हुआ है और आपको भी सिमिलर नेम चाहिए, सो आपके पास एक्सटेंशंस में ऑप्शंस मिल जाते हैं। सो पॉसिबिलिटीज़ है कि आप उसको यूज़ कर सकते हैं सिमिलर नेम को in different extension. So most common जो एक्सटेंशन है, सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला है, सबसे पहले जो लॉन्च हुआ था वो डॉट कॉम के नाम से हुआ था। सो मोस्टली आपने वेबसाइट देखा होगा डॉट कॉम है, ये कमर्शियल वर्ल्ड लेवल पर चलता है, कमर्शियल है। डॉट नेट भी यूज़ होता है। मैक्सिमम नेटवर्किंग कंपनीज जो कि मल्टी लोकेशन पे बिजनेस चलाती है वो डॉट नेट यूज़ करती है। और ओ आर जी, जैसा कि आपको लग रहा होगा कि ऑर्गेनाइजेशन से है, तो जितने भी ऑर्गेनाइजेशन एन जी ओ रहते हैं वो ओ आर जी को प्रेफर करते हैं। उसके बाद में बिज भी एक एक्सटेंशन आया, इन्फो एक्सटेंशन आया, एंड डॉट को डॉट इन ये कमर्शियल इन इंडिया, इंडिया में ज़्यादा चलता है, network in India net dot in, और इन बिलोंग करता है ये इंडिया को। सो, ये टॉप लेवल के domain कहलाते हैं जो स्टार्टिंग के दिए हुए, और जो dot co dot in, dot net dot in, dot in, ये कंट्री लेवल domain कहते हैं। तो इसमें ऐसा नहीं है कि आप कंट्री लेवल domain बनाएंगे तो आपका वेबसाइट सिर्फ पर्टिकुलर उसी कंट्री में दिखेगा, ये आपका वर्ल्ड वाइड दिखेगा, बट इंडिकेट करेगा यूजर्स को कि ये इंडियन वेबसाइट से या इंडिया से ऑपरेट हो रही है। सो, दोस्तों ये पॉइंट्स आपको क्लियर आया होगा कि domain name क्या होता है। जस्ट एक नाम होता है जिसके थ्रू से आइडेंटिफाई होता है आपका बिजनेस, ऑर्गेनाइजेशन एंड इंडिविजुअल या फिर ब्रांड।
सो फॉर एग्जांपल मैंने दिया है इधर ट्यूटोरियल कार्ट डॉट कॉम, जैसा कि आप देख रहे होंगे रेड कलर में मैंने मार्क किया है ट्यूटोरियल कार्ट डॉट कॉम, ये एक domain है। सो, इसको चुनते कहते हैं important while choosing the domain name. मेरी तरफ से आपको एक टिप्स है कि आप जब भी आपकी कंपनी का या आप अपने लिए domain name चूज़ करें तो वो domain name शॉर्ट रखें, छोटा से छोटा रखें, बहुत बड़ा domain name ना रखें। आपका कंपनी का नाम वेदर कितना भी बड़ा हो, बट आप आपके ब्रांड के हिसाब से आपका domain चूज़ कर सकते हैं। उसका बेनिफिट क्या है कि जब आप इन फ्यूचर में उसकी डिजिटल मार्केटिंग या एसईओ कराते हैं सो आपका बड़ा नाम आपको बहुत प्रॉब्लमेटिक देता है। जो सजेस्टेड लेंथ है domain name की वो एट करेक्टर्स है। मिनिमम एट करेक्टर्स का आपका domain name रहना चाहिए या उसके आसपास रहना चाहिए। आप थ्री डिजिट में domain name लीजिए, फाइव डिजिट में domain name लीजिए, जो कि बहुत ही मुश्किल है मिलना। सो, आप मैक्सिमम टेन ट्वेल्व करेक्टर्स का भी ले सकते हैं, बट इससे ज़्यादा नहीं जाइए। कीवर्ड रिलेवेंसी इन domain, अगर आपके domain में कीवर्ड का रिलेवेंसी होगा, लाइक जैसा कि आप एग्जांपल में देख रहे हैं ट्यूटोरियल कार्ट, सो ये जो हमारा वीडियो सीरीज है आपको ट्यूटोरियल कार्ट वेबसाइट पर भी अवेलेबल होगा। सो ये ट्यूटोरियल्स है एक तरह से, और ये जो domain name में जो कीवर्ड मेंशन है ट्यूटोरियल्स, ये भी एक एसईओ पॉइंट ऑफ व्यू से, मार्केटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से मैच होता है। इसीलिए मेरा सजेशन है कि आपका जो भी ब्रांड हो, कंपनी आपका कुछ भी रहने दीजिए, बट आपके ब्रांड को या आपकी सर्विसेज को लोग किस नाम से जानते हैं उससे रिलेवेंसी आप domain name को बाई करें। अच्छा, domain name को बाई करने के लिए प्राइसिंग और उसका कॉस्टिंग क्या रहना चाहिए, क्या होता है, इसमें बहुत सारे प्रोवाइडर्स हैं, सारे प्रोवाइडर्स डिफरेंट डिफरेंट रेट पर domain देते हैं। अगर मैं यूएसडी में बात करूं, यूएस डॉलर में बात करूं, तो इसका जनरल प्राइस टेन डॉलर के आसपास आता है। सो, बेसिक जो सबसे ज़्यादा प्रोवाइडर्स हैं आप लोग जानते होंगे, गोडैडी का आपने नाम सुना होगा या फिर बिग रॉक का नाम सुना होगा, Global आई वेब का आपने नाम सुना होगा, या और भी बहुत सारे प्रोवाइडर्स हैं। सो, मैं आप कमेंट करूंगा या सजेस्ट करूंगा जहां पर आप आपका domain एकदम सस्ते में बुक कर सकते हैं। तो मैं लेके चलता हूं आपको ब्राउज़र की स्क्रीन पर और वहां पर आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से domain बुक करते हैं। सो, दोस्तों ये है website global I web dot com. आप इसको सर्च कर लीजिए गूगल में global I web dot com या Global I Web Solution के नाम पर। आप जैसे ही इस वेबसाइट को ओपन करेंगे टॉप पर आपको यहाँ पर आपको वेबसाइट अपना domain name डालना है। जो भी domain name आपको अच्छा लगता है आपको बुक करना है वो आप यहाँ से बुक कर सकते हैं। इनका जो प्राइस है वो सेवन हंड्रेड रुपीज़ करंटली प्राइस चल रहा है कि सेवन हंड्रेड रुपीज़ में ये domain name अवेलेबल कराते हैं डॉट कॉम के लिए। सो, मैं रिकमेंड करूंगा, इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे देता हूं वीडियो के। सो, आप यहां से domain name बुक कर सकते हैं और इनका रिन्यूअल प्राइस भी सेवन हंड्रेड रुपीज़ है, तो आगे इन फ्यूचर में आपको कोई भी प्रॉब्लम्स होने की ज़रूरत नहीं होगी।
सो, अभी जो हमने domain name बुक किया है वो glenrush.com के नाम से बुक किया है, जिसके ऊपर हम हमारा वीडियो प्रैक्टिकल लाइव प्रैक्टिकल जो दिखाएंगे वो इस domain name पे दिखाएंगे। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ये sorry domain name is already taken, क्योंकि हमने ये ऑलरेडी ले लिया है। सो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। अपने फ्रेंड सर्कल में भी, अपने मिलने वालों में भी ये वीडियो को शेयर करें ताकि सारे लोग WordPress का स्किल सीख सकें और अपना करियर WordPress के अंदर बना सकें। WordPress क्या है पार्ट वन में आप देख लीजिए। आपको वेबसाइट बनाना कैसे बनाते हैं वो पूरा हम इस सीरीज में आपको सिखाएंगे। एक इम्पोर्टेंट नोट है domain name के ऊपर। Domain can not show any design on internet, it's only reserve the name. जो बहुत सारे लोग बोलते हैं कि domain ले लिया तो उनका वेबसाइट चलने लगेगा, ऐसा नहीं है भाई। Domain name सिर्फ आपका नाम रिजर्व करता है। जिस तरह से आप आ, मोबाइल का सिम कार्ड यूज़ करते हैं, आपने मोबाइल ले लिया तो आपको नंबर मिल जाता है, लेकिन उसमें बैलेंस कॉल करने के लिए आपको बैलेंस डलाना रहता है। सो दोस्तों, इसके सो फ्रेंड्स, अगर आपको इसमें कोई भी कंफ्यूजन है नीचे मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं और आपके कमेंट्स जितने आएंगे उतना मैं आपको एक्सप्लेन कर पाऊंगा आगे आने वाले वीडियो में। सो यहाँ पर करते हैं एंड ऑफ आवर वीडियो। बने रहिए हमारे चैनल के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।